हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और आज हम क्लास लेने वाले हैं bankewra bhag 1 kawita के जितने भी लेखक और पद हैं उसको ट्रिक से याद दिलाने वाले हैं जो ज़िंदगी में कभी ना भूलिएगा। और उसके सभी bankewra bhag 1 की कविता का या फिर जितने भी कठिन वर्ड हैं, जितने भी शब्दार्थ हैं, उसको आज पढ़ाने वाले हैं। इसलिए वीडियो को ध्यान से देखेंगे, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करेंगे। तो आगे देखिए, आगे चलते हैं। फिर से हम बात बताना चाहते हैं कि आपको ट्रिक के साथ पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले जो पढ़ाई ये आपके लिए है, जो पढ़ाई एक और न्यू लाए हैं, ठीक है। जो पढ़ाई आज आपको दर्द लग रही है, जो पढ़ाई आज आपको दर्द लग रही है, अगर इस दर्द को झेलते रहो, अगर इस दर्द को झेलते रहो तो कल ये दर्द आपकी सबसे बड़ी ताकत बन जाएगी, ठीक है। फिर से, जो पढ़ाई आज तक आपको दर्द लग रही है, जो पढ़ाई आज आपको दर्द लग रही हो या है, अगर इस दर्द को झेलते रहो तो कल ये दर्द आपकी सबसे बड़ी ताकत बन जाएगी। सो दोस्तों, आप लोग बैठने, जब पढ़ने बैठे ना, तो गर्दा उड़ाकर एकदम बैठे, एकदम मोबाइल दूर, ठीक है। स्टडी एक होता है मोबाइल से पढ़ने का स्टडी, एक होता है बुक से। तो जिस टाइम आप बुक से पढ़े ना, उस टाइम मोबाइल को इतना दूर फेंकिए ना, कुछ भी नहीं रहना चाहिए, ना मोबाइल ना पानी बॉटल। पानी बॉटल भी पास में मत रखिएगा, नहीं तो पानी बॉटल तो टॉयलेट तो लगेगा ही, आप डिस्टर्ब होंगे। सो आप 2 घंटा बैठिए, 1 घंटा बैठिए, 1 घंटा के बाद पानी पीजिए, 45 मिनट पढ़िए, 55 मिनट, ठीक है, उसके बाद पानी पीजिए, लेकिन पास में मत रखिए, ठीक ना। तो चलिए फिर से क्लास स्टार्ट करते हैं। अभी bankewra bhag 1 जो है उसका अभी शब्दार्थ और ट्रिक से याद करने वाले हैं लेखक और कविता के नाम। डन, ठीक है। तो चलिए अभी हम करते हैं कवि का नाम और जो नागपुरी के शब्दार्थ है उसको हम लोग ट्रिक से याद करने वाले हैं, यानी कि नागपुरी पद और कवि के जो लेखक के नाम है उनको हम लोग ट्रिक से याद करने वाले हैं। और शब्दार्थ को, कठिन शब्दार्थ को, वो टोटल bankewra भाग जो है कविता का जितने भी है शब्दार्थ वो सबको आज हम लोग याद करने वाले हैं। इससे ज़्यादा कविता से कहीं से क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। और शब्दार्थ से एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, दो क्वेश्चन तो क्वेश्चंस आएंगे, तो इसको देखना बहुत ज़रूरी है। और भी ऐसे बहुत सारे कठिन वर्ड हैं जो इस क्लास में लिए जाएंगे, ठीक है। और सबसे खुशी की बात है यह है कि एक बार देख लेने के बाद कभी ज़िंदगी में आप नहीं भूलिएगा।
कि पद कितने होते हैं और कवि का नाम क्या है, कौन से कविता का। तो चलिए हम अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ध्यान से देखेंगे, ठीक है। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, because आप लोग देखते हैं, मुझे पता है कि आप लोग को अच्छा लगता है वीडियो, उसके बावजूद भी आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, ठीक है, because मेहनत बहुत लगता है। सो आप उत्साहित कीजिए, सब्सक्राइब बढ़ता है, व्यूज आता है तो अच्छा लगता है कि और वीडियो डालना चाहिए, नहीं तो लाइक नहीं होगा, सब्सक्राइब नहीं होगा, then थोड़ा अजीब टाइप पे लगता है। लेकिन जहाँ तक मेरा रहता है कि अपना पूरा इफोर्ट लगाते हैं, प्रयत्न करते हैं कि अच्छा से अच्छा दे सके। अगर अच्छा लगे तो ज़रूर कमेंट में कमेंट करें, लाइक करें और शेयर सब्सक्राइब करें। सबसे बड़ा है सब्सक्राइब करें और अपने खुद देखें, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ क्लास को स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप ये बताइए कि पहले से ही स्टार्ट कर देते हैं, सब लोग लड़के लोग बोलते हैं कि सर MCQ चाहिए bankewra bhag 1 का MCQ। तो MCQ जो है क्लास आप पूरा देखिए, ये bankewra bhag 1 का जो है total <clears throat> short notes, one liner और pdf भी है, ठीक है। तो कुछ दिन में MCQ सबका आने वाला है, वो भी आ जाएगा। और बस पद का शब्दार्थ और कुछ कविता को याद कर लीजिए। एक्चुअली अभी गला फंसा हुआ है तो इसके चलते हम एक दो दिन क्लास लेने में डिस्टर्ब हो गए, आवाज़ थोड़ा सा भी <clears throat> नहीं आ रहा था। तो आप लोग यह बताइए, ज़्यादा टाइम ना पास करते हुए यह बताइए कि ये कौन से कविता से है। सबसे पहले कि यह जो है कौन से कविता का शब्दार्थ है, जल्दी बता। हम जानबूझ के हम कविता का नाम इसमें नहीं दिए हैं because आपके लिए। देखिए गजबदन, विनायक, सिद्धिदाता, गणेश जी, ये कौन से कविता और ये जो कविता है वो कौन से कविता का ये पद कितना होगा, आप लोग ये बताइए मुझे, ठीक है। तो सबसे पहले यह है कि गणेश वंदना, ये कौन से कविता से लिया गया है, गणेश वंदना, ठीक है, गणेश वंदना। अब चलिए इसका ट्रिक शब्दार्थ तो हम लोग देखेंगे ही, ठीक है, शब्दार्थ हम लोग देखेंगे। अब बताइए कि जो गणेश वंदना है वो गणेश वंदना जो कविता है ये कौन लिखे हैं, तो हनुमान सिंह लिखे हैं। कौन लिखे हैं भाई, तो हनुमान सिंह लिखे हैं। तो भाई हनुमान सिंह लिखे हैं, चलो अच्छा बात है, लेकिन अब याद कैसे करेंगे, ठीक है। गणेश वंदना को हनुमान जी लिखे हैं, कैसे याद करेंगे, तो हम बताते हैं। बस एक ही ट्रिक है जो कभी ज़िंदगी में ना भूलिएगा, वीडियो को जरूर देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा। यहाँ भी भगवान का नाम है, देखिए गणेश वंदना, गणेश भगवान, ठीक है, और यहाँ भी भगवान का नाम है हनुमान जी, ठीक है। तो ये तो रिलेट हो जाता है कि दोनों भगवान का नाम है भाई, तो इससे हम लोग रिलेट कर सकते हैं कि गणेश वंदना हनुमान सिंह लिखे, ठीक है। अब आपको बताते हैं, तो आप लोग का माइंड में चल रहा होगा भाई तो कवि का तो नाम हम लोग याद कर चुके हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग पद कैसे याद करेंगे? तो पद हम आप लोग को ट्रिक बताते हैं। गणेश जी का सूंड है ना, गणेश जी का तो सूंड है, कोई भी बुरा ना मानेंगे, बस ये ट्रिक के लिए। गणेश जी का सूंड यानी कि पद कै गो है इसमें, 4 है, तो गणेश जी का सूंड कितना फीट का था? 4 फीट का था, ठीक है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसे बस ट्रिक से, ट्रिक के लिए कर रहे हैं, किसी को भावनात्मक ठेस ना पहुंचे, बिकॉज कुछ नहीं है, बस ऐसे ही गणेश जी का सूंड 4 फीट का है, यानी कि हम लोग अपने से याद करने के लिए। ये MKB है, ठीक है, मन की बात है। क्या है? MKB, मन की बात। जब हम लोग के एक टीचर थे आ, तो वह MKB कराते थे, ठीक है, कि जो तुम अपने मन में सोचता है ना उसको MKB, जब मैथ पढ़ाते थे। तो यहाँ देख लीजिए, अभी MKB आपको करना है, बस MKB में रखना है, यानी कि मन की बात है, और यह मन में रखना है कि गणेश वंदना, यानी कि ये गणेश जी का सूंड 4 फीट का था। अब तो कभी नहीं भूलिएगा कि गणेश वंदना में 4 पद थे और इनके लेखक हनुमान सिंह, हनुमान सिंह दोनों भगवान का नाम था। चलिए अब इसके जो थोड़ा शब्दार्थ है उसको देख लेते हैं। गजबदन विनायक सिद्धिदाता, यानी किसको बोला गया है ये नाम से? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, ये सब याद रखना एकदम महा इंपॉर्टेंट है। महा इंपॉर्टेंट मतलब नहीं समझे, महान इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी गजबदन विनायक सिद्धिदाता गणेश जी का नाम था, ठीक है। कलेश, कलेश कर माने का होइला? तो कलेश कर माने दुख और तकलीफ होवेला। शैलसुता शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो माता पार्वती शब्द का, पार्वती जी का के लिए किया गया शैलसुता का। कौन से? तो गणेश वंदना में शैलसुता किसके लिए प्रयोग किया करल गेल है के, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा तो माता पार्वती के लिए। मोह पर का क्या मतलब होता है? यानी कि हम पर, हमरे ऊपर, ठीक है, यानी उसी को मोह पर कहते हैं। शशि राकेश, शशि राकेश का मतलब क्या होता है? चांद होता है। ये वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में, अच्छा लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो अभी देखते हैं नेक्स्ट शब्दार्थ। ये शब्दार्थ हर एक एग्जाम में कम से कम तो आपसे 2 से 3 क्वेश्चन, जब आपसे पद ये कविता से क्वेश्चन पूछेगा ना bankewra bhag 1 से, तो 2 से 3 क्वेश्चन आपके ये शब्दार्थ से रहेंगे, याद रखिएगा, शब्दार्थ से 2 से 3 क्वेश्चन रहेंगे। सो इसको एकदम अच्छे से याद रख लेना है। देखिए, जदुरैया, दामिनी ज्योति, पीत मनोहर, मौर चंद्रिका, अधम और चाम। अरे भाई, शब्दार्थ पढ़ने से पहले ये तो बता दीजिए कि ये कौन से कविता से लिया गया है। आपका तो माइंड टेस्ट इसी से हो रहा है, ठीक है। यानी कि जदुरैया कौन से कविता में मतलब शामिल हुआ था वर्ड ये, तो आप लोग माइंड से सोचिए, एम के भी कीजिए, यानी कि मन की बात सोचिए मन में कि ये कौन से कविता से लिया गया है और यह कविता से जो से लिया गया उसकी कवि कौन है और इसका पद कितना है। चलिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए जल्दी। तब अब ये बताइए, तो ये सब जो है कहाँ से, यानी कौन से कविता से लिया गया है? तो श्री वृंदावन। कौन से कविता से लिया गया है? श्री वृंदावन पर। अब बताइए कि इनके लेखक कौन थे। अरे भाई बहुत मज़ा आने वाला है, ऐसा ट्रिक बताएंगे जो ज़िंदगी में कभी नहीं भूलिएगा, एग्जाम हॉल में जाइएगा ना उस टाइम भी नहीं भूलिएगा, ठीक है। यानी कि श्री वृंदावन पर, तो इनके लेखक कौन है? घासीराम, ठीक है। यानी लेखक कौन है इनके? घासीराम। अब मुझे बताइए घासीराम, ठीक है, यानी कि इनके लेखक कौन है? घासीराम। और पद कितना है? पद 5। चलिए हम लोग याद कैसे करेंगे? तो श्री वृंदावन पर, वन में क्या रहता है? वन में घास रहता है। वन में क्या रहता है? बस ये ट्रिक है, एकदम जबरदस्त ट्रिक है, जबरदस्त जिसको हम बोल सकते हैं। तो वन में क्या रहता है? घास रहता है, ठीक है, वन में घास रहता है। तब आप तो अब कभी नहीं भूलिएगा कि श्री वृंदावन पर किसने लिखे हैं, यानी कि किसने लिखा है, यानी वन में क्या रहता है? घास रहता है, यानी कौन लिखे हैं? घासीराम। अब हम लोग याद रखते हैं, देखिए पद, पद इसका कितना है? 5 है। अब देखिए श्री वृंदावन, वृंदावन है तो वन को लीजिए क्या चीज? पन। अब पन से हो जाएगा कितना? 5। समझ में आया? पन से क्या हो जाएगा? 5। तो अब तो ना भूलिएगा, वन से हो गया पन और पन से हो गया 5, यानी कि श्री वृंदावन, वन से हो गया पन, पन से हो गया 5, यानी कि ये ट्रिक है, ठीक है। तो यानी श्री वृंदावन पर 5 पद हैं श्री वृंदावन में कविता में, और इसके लेखक वन में घास रहता है, ठीक है। चलिए शब्दार्थ की ओर चलते हैं। तो शब्दार्थ जदुरैया, जदुरैया एक किस्म का नाच के, ठीक है। और दामिनी ज्योति का मतलब क्या होता है? इस जो श्री वृंदावन में कविता है इसका मतलब होता है बिजली कर जोत, यानी कि ज्योति, ठीक है, जोत। पीत मनोहर, पीत मनोहर का क्या अर्थ होगा? यानी मन के हर एक वाला पियर, ठीक है, धोती, है ना। और यहाँ क्या है? मौर चंद्रिका, जो हम लोग जब शादी होता है ना तब मौर पहनते हैं, बर बाबू को क्या पहनाया जाता है? मौर, ठीक है। हाँ, लेकिन हम लोग नागपुरी में मौर बोलते हैं, लेकिन हम लोग जब मगही या फिर इधर मोर बोलते हैं, लेकिन वो मौर ही होता है, ठीक ना।
बियाह बेरा मूड़ में पिंधक वाला, उसी को जो अपना सिर में पहना जाता है शादी के समय, उसको मौर चंद्रिका बोलते हैं। अधम का मतलब क्या होता है इस कहानी में? अधम कर माने पापी होता है, विधर्मी होता है, जो धर्म धार्मिक नहीं होता है उसको विधर्मी कहते हैं। और चाम का अर्थ होता है चमड़ा। तब ये कहानी, ये कविता का आपको ट्रिक कैसा लगा ये भी बताइएगा। चलिए अब नेक्स्ट शब्दार्थ की ओर चलते हैं। देखिए यह बात कि ये बताइए जो शब्दार्थ है कौन से कविता से लिया गया है। गौर करें, एक भूपति, भूपति या पकड़ने का परिहरे, ठीक है, परिहरे। आपको लास्ट पॉइंट हम आपको बताए हैं कि हमेशा लास्ट पॉइंट याद रखिएगा, लास्ट लाइन याद रखिएगा, आपको एकदम ऐसे ही याद रह जाएंगे, ठीक है। तो ये लिया गया है जो है विद्या सम धन नहीं से, ठीक है, विद्या सम धन नहीं, ठीक है ना। अब विद्या सम धन नहीं के कौन कौन कवि लिखे हैं भाई? विद्या सम धन नहीं के कौन कवि? जय गोविंद मिश्र। कौन? जय गोविंद मिश्र। तब हम लोग ऐसे इसको कैसे याद करेंगे, ठीक है। तो देखिए जय गोविंद मिश्र यानी कि गोविंद, गोविंद में आ रहा है ना, यानी कि गोविंदा हम लोग का हीरो, ठीक है, गोविंदा हीरो जो बॉलीवुड हीरो है, उसके पास क्या है? विद्या के साथ साथ धन भी है, ठीक है, विद्या और धन दोनों है। तो विद्या सम धन नहीं है, विद्या सम, गोविंदा के पास क्या चीज़ है? दोनों है, विद्या भी है और धन भी है। क्या है? विद्या और धन दोनों है गोविंदा हीरो के पास, ठीक है। धन तो है ही, और विद्या है तभी तो उसके पास धन है, ठीक है। तब हम लोग तब याद रख लिए कि भाई विद्या सम धन नहीं, गोविंदा से हम लोग क्या याद रख लिए? जय गोविंद मिश्र। भाई ठीक, ये तो बढ़िया है, लेकिन इसका पद अब कैसे याद करें हम? पद यानी कि पद तो चार को होता है, लेकिन याद कैसे करें अब, ठीक है। तो विद्या के पैर कै गो था? चार गो था। विद्या एक लड़की का नाम है यहाँ समझिए तो, और विद्या के पैर कै गो था? उसका हाथ भी क्या बन गया था? हाथ भी पैर ही बन गया था दोनों, तो वो बंदर जैसा चलती थी, ठीक है। कोई इसमें लड़की बुरा ना मानेंगे, लेकिन एक विद्या है। और एक ट्रिक और बताते हैं आपको, जैसे कि देखिए विद्या सम धन नहीं, यहाँ क्या गो है? 1 2 3 4, ठीक है। तो 1 2 तीन, चार। ये लाइन विद्या सम धन नहीं, ये भी चार है। इससे हम लोग पकड़ सकते हैं कि ट्रिक जो है, जो पद इसका है चार है। ठीक है, चलिए अब हम लोग शब्दार्थ की ओर चलते हैं। गौर करे यानी कि चिंतन करे, भूपति यानी कि राजा, मूढ़ यानी कि मूर्ख, मनुज यानी मनुख, परिहरे मतलब छोड़े, त्याग करे यानी मतलब परिहरे मतलब छोड़ना या फिर त्याग करना, जिमी मतलब होता है जैसन यानी कि जैसन, विटप डारी यानी कि गच कर डाल, डायरी यहाँ लिखा है यानी कि गच कर डाल, जो हम लोग बोलते हैं कि गच का कोई भी पेड़ का डाल उसको गच कर डाल बोला जाता है। ठीक है, तीमी मतलब तैसन, अवनी मतलब होता है धरती, ये हम लोग पर्यायवाची पढ़ रहे हैं धरती का। भाखिक मतलब होता है बोलना। ठीक है, और चलिए अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं लहठी। लहठी लौके लहठी पर कला, याद कीजिए ये कौन से कविता से लिया गया है, तो ये जो लिया गया है मनमोहनी, यानी मनमोहनी। इसको किसने लिखा है? कृपाल नारायण तिवारी। कौन लिखे हैं? कृपाल नारायण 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 तिवारी। ठीक है, तिवारी। अब हम आपको बताते हैं कृपाल नारायण तिवारी लिखे हैं, तो भाई याद रखिए नारायण जी का ऐसा मूर्त है ना, कृपाल नारायण यानी कि हम लोग का कृष्णा भगवान, तो वो क्या मन को मोह लेते हैं। इतना सुंदर उनका लीला है कि मन को मोह लेते हैं, हम लोग विभोर हो जाते हैं। ठीक है, यानी कृष्ण भगवान को हम लोग देख के मन क्या होता है, विभोर हो जाता है। ठीक है, तो इससे हम लोग क्या याद कर सकते हैं कि मनमोहनी जो लिखे हैं कौन लिखे हैं, यानी कृपाल नारायण तिवारी जी लिखे हैं। ठीक है, अब देखिए कि इसके पद कितना होता है, इसका पद है चार। अब याद कैसे करेंगे, पद है चार, अब याद कैसे करेंगे, तो मन जो है ना, मनमोहनी में से मन को उठाएंगे। देखिए मनमोहनी है ना, मनमोहनी, मनमोहनी, मन ना, मनमोहनी में से मन को उठाएंगे और मन है सो चारों तरफ, चारों तरफ बहुत दौड़ता है, दिनों भर दौड़ते रहता है, एक जगह मन स्थिर रहबे नहीं करता है, यानी कि चारों तरफ दौड़ते रहता है, कूदते रहता है। कभी बोलता है कि नहीं रेस्टोरेंट जाना चाहिए, कभी बोलता है नहीं घूमने जाना चाहिए, कभी बोलता है कि रॉक गार्डन पार्क जाना चाहिए। ठीक है, तो जहाँ तहाँ मतलब चारों तरफ घुमाते रहता है, कभी बोलता है पढ़ना चाहिए, तो ऐसा बात है। तो ये सब बातों पर अच्छे से ध्यान देंगे।
अभी जो है तो अभी आपको ये जो चारों तरफ हुआ, यानी कि मनमोहिनी के पद चार होते हैं, ये भी ट्रिक तो ट्रिक से आप लोग को याद ही हो गया होगा। याद हो गया हो तो ज़रूर बोलेंगे। लहठी, लहठी कर माने का होता है? हाथ कर कलाई में पिंधे वाला गहना। परकला कर माने का होला? आईना। झीका यानी केस में खोसे वाला गहना। खम्बिया यानी कि बाह में पिंधक वाला गहना। और बेनी जो होता है गाथल केस या फिर चोटी। ठीक है, ये जो है VVI है, बस इसको CGL के लिए ये सब ध्यान दीजिएगा। CGL के लिए बहुत ही ज़्यादा शब्दार्थ इंपॉर्टेंट है, दो से तीन प्रश्न आएंगे इससे। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, नेक्स्ट चलते हैं, जो है नल दमयंती विवाह से है। अब इसके लेखक कौन है आप ये बताइए। ठीक है, इनके लेखक, लेखक और पद। ठीक है, नल दमयंती जो है, सबसे पहले तो आपको हम यह बताना चाहते हैं कि जो नल दमयंती है उसके दो भाग हैं। हमेशा एक बार क्वेश्चन पूछ चुका है कि नल दमयंती में कितना भाग है के, तो दो भाग। अब प्रत्येक भाग में पाँच पाँच है, प्रत्येक कहने का मतलब है कि एक एक भाग वन है ये और भाग टू है। ठीक है, भाग टू है। और प्रत्येक पद में, प्रत्येक भाग में पाँच पाँच पद है। कितना? पाँच पाँच पद कितना है? पाँच पाँच। ठीक है, तो आप लोग को तो ऐसे ही याद हो गया होगा कि दो भाग है और प्रत्येक पद में, तो ये तो खुद ही ट्रिक है। तो इसको वैसे पद को याद करना कोई कठिन नहीं है, because नल दमयंती, नल और दमयंती यानी कि दो भाग हो गया। यहाँ तो इम्पोर्टेंट है ही। देखिए नल, नल हो गया एक, नल दमयंती, नल राजा दमयंती रानी, तो यहाँ दो गो आदमी हुआ, यानी कि दो भाग है। ठीक है, दो आदमी है, दो आदमी का विवाह हो रहा है, ठीक ना, तो विवाह हो रहा है तो उससे हम लोग पकड़ लेंगे कि भाग दो है, एक नल का और एक दमयंती का, याद करने के लिए बोल रहे हैं। और आप लोग बताइए कि ये दमयंती, जो नल दमयंती का पुत्र था उसका नाम क्या था, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। ठीक है, पता ना हो तो पूछेंगे कमेंट में, है ना। अब प्रत्येक भाग में कितने पद हैं? पाँच, तो ये तो ऐसे याद हो गया। अब चलिए कि लेखक, लेखक कैसे याद रखेंगे? नल दमयंती, ठीक है, बियाह, दीर्घपाल राम देवघरिया, दीर्घपाल राम देवघरिया। अब बताइए दीर्घपाल राम देवघरिया है तो दृग पाल राम देवघरिया। अब देवघरिया में से क्या लीजिए, घर। तो हम लोग का ब्याह कहाँ होता है, जो हम लोग का शादी होता है, ब्याह होता है, कहाँ होता है, तो घर में। तो वहीं से देवघरिया जो है, देवघरिया से घर को उठाइए और नल दमयंती का विवाह कहाँ हुआ, घर में हुआ, तो उससे हम लोग याद कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपको ट्रिक कैसा लग रहा है, ये सब इंटरेस्टेड है तो ज़रूर लिखें कि सर और ऐसा वीडियो लाइए, मैं ज़रूर लाऊंगा। ठीक है, तब इसका शब्दार्थ अब देख लेते हैं। पद और ट्रिक तो हम लोग याद कर चुके हैं। विदर्भ एक ठाव का नाम जो महाराष्ट्र में है। ठाव मतलब होता है स्थान, एक स्थान का नाम है विदर्भ जो कि महाराष्ट्र में है। हरखाई, हरखाई कर माने का होइला, ये क्वेश्चन पूछ देता है। ठीक है, ये सब CGL के लिए शब्दार्थ VVI मानिए, बस यही है। हरखाई मतलब होता है खुशी। सकल, सकल मतलब होता है सब। लवलीन मतलब होता है मग्न होना, मैं लवलीन हो गया, ठीक है, यानी कि मग्न हो गया प्रभु में। ठीक है, लवलीन हो गया प्रभु में मतलब मग्न हो गए प्रभु में। मीरा भी लवलीन हो गई थी कृष्ण जी के प्यार में, यानी कि भक्ति में। ठीक है, निज, ये हम लोग पढ़े हैं कि ये सब क्या है, निज यानी आपन। नभ मतलब होता है आकाश और भूप मतलब होता है राजा, अलंकार का मतलब होता है गहना। और आपको हम बता देते हैं कि नल दमयंती के पुत्र का नाम इंद्रसेन था। क्या था नाम? इंद्रसेन, याद रखिएगा। क्या नाम था? इंद्रसेन। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, राम रघुवरे। राम रघुवरे के जो शब्दार्थ हैं ये सब भी VVI हैं। ठीक है, सभी पोएम के सभी ये सब क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो अच्छे से देखना है। तो राम रघुवरे में पद जो है 4 है, सबको ट्रिक से याद रखेंगे हम लोग। और जो है राम रघुवरे के लेखक पौराणिक, पौराणिक गौरी नंदन, क्या है? गौरी नंदन, गौरी नंदन। ठीक है, पौराणिक गौरी नंदन, है ना। तब याद कैसे करेंगे, तो देखिए जो राम जी का कहानी था ना, बहुत पुराना काल से चला आ रहा है। ठीक है, तो पुराना यानी कि यहाँ देखिए राम जी का, राम रघुवरे यानी राम जी का जो कहानी है ना, बहुत पुराना काल से चलते आ रहा है, यानी पुराने यानी कि पौराणिक, समझ में आया? राम से राम रघुवरे और पुराना से पौराणिक गौरी नंदन, अब तो समझ गए होंगे। और राम जी के भाई पद तो क्या थे, पद तो 4 थे, तो पद को कैसे याद करें भाई? तो राम जी के कितने भाई? अरे भाई राम जी के कितने भाई?
राम जी के कितने भाई? तो चार भाई। अरे तो पदवा ना याद हो गया, याद हो गया ना पद। चलिए अब शब्दार्थ देख लेते हैं, ठीक ना। शब्दार्थ, विदर्भ एक स्थान का नाम है, यह भी तुरंत पढ़े। पुनीत मतलब होता है पवित्र, पुनीत कर माने का होला, यानी कि वो लड़का एकदम पुनीत है, मतलब एकदम पवित्र है, शुद्ध है, वो एकदम शुद्ध शाकाहारी है, तो वही पुनीत, पवित्र शाकाहारी। गंगा पुनीत जल है के, ठीक है, गंगा पुनीत जल है के, पवित्र जल है के। गिरी, गिरी कर माने का होला? पहाड़। शीतल, शीतल कर माने का होला? तो ठंडा। नभ का माने का होला? आकाश। और दुधुम्बी कर माने, दुदुम्बी एक प्रकार का बाजा है के। अब बताइए कि बाजा कर लेखक कै गो है के, आ, कौन है के और पद एकर कितना है के। कमेंट सेक्शन में कमेंट जाकर जरूर करें, ठीक है। अभी हम आपको बाजा पढ़ाएंगे आगे, लेकिन अभी बताइए जरूर कि बाजा कर लेखक कौन है के और इसके पद कौन है। मेरा गला <clears throat> अभी भी खसखसा रहा है, मतलब गला फंसा हुआ है, इसलिए दो दिन से क्लास नहीं ले रहा हूँ, तब पर भी आज मैं चाहा कि आज क्लास ले लूँ, ठीक है, है ना। चलिए नेक्स्ट, तो देखिए सुहावन कुटासी आ ही गया, यानी कि ये जो है सुहावन कुटासी समाठ किसमें था? बाजा में था, ठीक है, बाजा में था। और ये आप लोग को बताइए कि बाजा बजने का क्रम कौन था? पहले कुटासी बज रहा था कि समाट बज रहा था कि सूप की बढ़नी? ये कमेंट लिखिए। पहले ए में है सूप, फिर बजा बी में आपका कुटासी लिख देते हैं, कुटासी। क्रम बताइए, ठीक है ना, सबसे पहले से बाद तक, पहले कौन बजा था और उसके बाद कौन, सबसे पहले कौन बजा, उसके बाद, उसके बाद, ठीक है, यानी कि बढ़ते क्रम में। फिर समाट की बढ़नी, ये चारों में से सबसे पहले कौन बजा, कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे। बढ़नी, बढ़नी मतलब समझते हैं ना, अरे झाड़ू, ठीक ना। तो ये बताइए बाजा से, यानी कि बाजा कर लेखक कौन है के, तो अर्जुन, अर्जुन भगत, ठीक है, अर्जुन भगत बाजा के लेखक हैं। और बाजा कर पद कै गो है? बाजा कर पद जो है नौ गो है, ठीक है ना। तो बाजा ना, और ये कौन से राग में है? तो फगुआ राग में है, फगुआ पुछारी, ठीक है, फगुआ पुछारी राग में है। तो देखो अर्जुन सिंह जो बाजा बजाने के लिए फगुआ में बोल रहे थे, ठीक है, नहीं बोल रहे थे। और एक आदमी बोल रहा था कि नहीं बजाओ, तो अर्जुन सिंह बोल रहे थे कि नो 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 मत बजाओ, नो मत बजाओ, यानी कि नो से हम लोग को नौ याद रख लेना है, नो से हम लोग को नौ याद रख लेना है। बाजा में पद नौ है और फगुआ में वह बजा रहा था एक आदमी, लेकिन अर्जुन सिंह मना किए। तो ये तो कहानी सुनने के बाद बाजा का सब कुछ याद ही हो गया होगा। तो ये बता दीजिए कि बाजा का पद कै गो हके और बाजा का पद कै पद कै गो हके और एकर लेखक कौन हके, ठीक है। चलिए, सोहावन यानी कि बेस लागे, कुटासी कर माने का होला, हथौड़ी, ये याद रख लीजिएगा, ये बहुत बार ये भी में आ गया है, ठीक है, कविता में भी बहुत बार आ चुका है। समाट कर माने का होला, तो ओखर, ओखर में ऊपरे कूटे वाला लंबा डंडा जो लोहा का नहीं होता है, जो ऊपर से कूटते हैं, उसको बोला जाता है समाट, ठीक है। मूढ़ जेकर बुद्धि ना रहेला या कम रहेला, मतलब जेकर बुद्धि नहीं रहता है या तो फिर कम रहता है। बढ़नी कर माने झाड़ू होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये सब जरूर देखना है, ठीक है। तब आप यह बताइए कि रिंग चिंगिया यह जो है कौन से कविता से लिया गया है? रिंग चिंगिया से लिया गया है। और इसके लेखक कौन है? रिंग चिंगिया, रिंग चिंगिया, ठीक है, रिंग चिंगिया। और इसके लेखक प्रफुल्ल कुमार राय। कौन? प्रफुल्ल, प्रफुल्ल कुमार राय इनके लेखक हैं। तो भाई अब याद कैसे करें? तो रिंग, रिंग चिंगिया मतलब देखिए रिंग चिंगिया से तो हम लोग याद तो इतना तो याद कर सकते हैं कि जो चेंगा लोग होता है, हम लोग गांव में क्या बोलते हैं, बच्चा लोग को चेंगा, चेंगा पुता बोलते हैं, चेंगा यानी कि चेंगा बच्चा लोग। चेंगा जब होता है ना प्रफुल्लित बहुत हंसता है, ठीक है, यानी कि चेंगा क्या होता है, रिंग चिंगिया, रिंग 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 घंटी बजाकर वो प्रफुल्लित होता है, खुशी मनाता है। तो इससे हम लोग यह ट्रिक से याद कर लेंगे। अब बताइए कि रिंग चिंगिया में कितना पद है, ठीक है, ये आपको बताना है। देखिए तो रिंग चिंगिया में कै गो पद है, तो नौ गो पद है, ठीक है। अब याद कैसे करेंगे? रिंग, रिंग चिंगिया, तो देखिए यहाँ रिंग में भी न आ रहा है, ठीक ना। रिंग जो है कितना, नौ रुपया का लिया। रिंग कितने रुपया का लिया, नौ, यानी कि या तो फिर नौ रुपया का रिंग लिया या फिर नौ उंगली में रिंग पहना, ये अच्छा याद रहेगा, ठीक है। दो ट्रिक इसका है, या तो नौ रुपया का रिंग लिया या फिर नौ अपना जो उंगली है हाथ का, नौ उंगली में रिंग पहना।
ठीक है, अब ये तो याद ही हो गया कि प्रफुल्ल कुमार राय रिंगचिंगिया लिखे हैं। बच्चा लोग ना रिंग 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 घंटी बजाकर साइकिल का वो प्रफुल्लित होते हैं और इसके पद 9 होते हैं। शब्दार्थ चलिए पढ़ लेते हैं जो कि सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। फांद में परेक यानी कि क्या चीज़, मुसीबत में परेक। खोइर यानी कि गांव कर मुद ठाव। खोइर क्या है, एक गांव का मुद यानी कि मुख्य स्थान। मुद कर माने का होला, मुख्य। ठीक है, लील यानी नीला। हम लोग पहले जब दादी थी ना तो लीले बोलती थी, ठीक है ना। दादी के पापा दादी बताती थी कि नील को लील बोला जाता था, लेकिन हम लोग को फिर दादी को हम लोग ने सिखाया कि नील बोला जाता है, ठीक है, लील। ठीक है, भिनसरिया मुर्गा बोले के बेरा बिहान 4 बजे कर आसपास। भिनसरिया किसको बोलते हैं, मतलब जो 4-5 बजे के लगभग होता है उसको भिनसरिया बोला जाता है। बरंडो कर माने का होला, चक्रवात। उमैक कर माने उमैर के, और पेपला मतलब फतिंगा। ये क्वेश्चन बहुत ही बार पूछ चुका है कि पेपला कर माने का होला, ठीक है, तो पेपला कर माने फतिंगा होता है। ठीक है, बत्तख को क्या कहते हैं, बत्तख को क्या कहते हैं नागपुरी में, जल्दी बताइए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कि बत्तख को क्या कहते हैं, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। ठीक है, पहाड़, मुरहड़, ये कौन से नागवंशी, तो ये कौन से कविता संबंधित है, यानी कि झारखंड वंदना। ठीक है, <coughs> सॉरी, झारखंड, झारखंड वंदना। ठीक है, पद कितना है इसमें, तो झारखंड वंदना में पद कै गो है, पद जो है 9 गो है। भाई इसको याद कैसे करेंगे, ठीक है, अब देखिए पद और इनको कौन लिखे हैं, मृत्युंजय नाथ शर्मा। मृत्युंजय नाथ शर्मा। ठीक है, जब झारखंड वंदना मृत्युंजय नाथ, हम बताते हैं कि झारखंड का जो वंदना है ना, झारखंड हम लोग को ऐसे नहीं प्राप्त हुआ है। झारखंड वंदना हम लोग एक ट्रिक याद करें, झारखंड को पाने के लिए भी बहुत पापड़ बेलना पड़ा है, यानी कि मर मर के आदमी झारखंड को पाया है, झारखंड को अलग करवाया है। और अलग करवाने का हाथ किसका था, आप लोग तो जान ही रहे हैं, तो जान रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। जयपाल सिंह का इसमें हाथ रहा है झारखंड अलग मांग कर, लेकिन मर मर के, मतलब मर मर के, चिलचिलाती धूप में, मरे नहीं, मतलब कि चिलचिलाती धूप में खड़ा हो तो वो एक मरना ही टाइप होता है, मर मर कर। ठीक है, झारखंड वंदना, झारखंड पद कैसे अब याद करेंगे, देखिए झारखंड वंदना ना, ना से हम लोग क्या ले लेंगे, 9 ले लेंगे। ठीक है, ना से क्या ले लेंगे, 9। तो झारखंड वंदना के पद कितना है, 9 गो है। चलिए शब्दार्थ की ओर देख लेते हैं। तो पहाड़ का होता है ऊंच पहाड़, मुरहर का मतलब है झारखंड में तीन ठीन मुड़हर पहाड़ है, कौन कौन? सुतियांबे, खुखरा, नगर यानी सिसई गुमला तरफ, ठीक है, जहाँ नागवंशी राजा मन अपना राजधानी बनाया था, है ना। चलिए अब इससे भी अच्छा अच्छा जो शब्दार्थ है और भी इंटरेस्टिंग, और शब्दार्थ के साथ साथ जितने भी शब्दार्थ हैं उसे भी हम लोग याद कर लेंगे। अगर पूरे, पूरे कविता का, पूरे कविता का pdf अब अगर शॉर्ट ट्रिक लेखक लेखिका का आप देखना चाहते हैं तो प्ले, प्ले लिस्ट में जाइए और कविता, कविता का शॉर्ट ट्रिक जो है उसको एक बार देख लीजिए, कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। लेकिन इसमें जिसमें शब्दार्थ है वही कविता का हम याद करा रहे हैं। अगर पूरा कवि, पूरा कवि और लेखक और पद को ट्रिक से याद करना है तो वीडियो अपलोड किया हुआ है, ad Jharkhand classes में जाए, प्ले लिस्ट में जाएं और देखिए लेखक के पद और कविता के का शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। चलिए ये बताइए, मोल यानी कि यह जो कविता है मोल अनमोल, यानी कि ये अनमोल कविता से लिया गया है। तो अनमोल को कौन लिखा है? <clears throat> अनमोल कविता जो है कौन लिखा है? धनेंद्र प्रवाही, ठीक है। अब पद कै गो है? पद जो है चार है और इनके धनेंद्र प्रवाही, धनेंद्र प्रवाही। अब आप लोग मुझे यह बताइए कि जो अनमोल है ना, धनेंद्र यानी कि धन जो होता है ना अनमोल होता है, ठीक है। बस यही एक ट्रिक है, यानी अनमोल धन, अनमोल धन, अनमोल धन, दस बार रट लीजिए आपको याद हो जाएगा, कभी नहीं भूलिएगा, ठीक है। और जो पद है अनमोल, ठीक है, धनेंद्र। अब पद कैसे याद करेंगे, यानी कि जो अब देखिए यहाँ जो अनमोल है एक दो तीन चार, ठीक है, तो यहाँ पद चार हो गया, याद रहेगा। चलिए, मोल कर माने होता है दाम, जगत यानी दुनिया, अनमोल कर जेकर मोल नखे, ठीक है, महिमा मतलब महात्म होता है, और मधुर यानी कि मधुर मीठा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं, घूघा। घूघा कर माने का होता है? घूंघट। माझे यानी कि बीचे, उर मतलब का होवेला? छाती, कर मतलब हाथ, अंग भरी यानी कि अकवायर लेवे, मुदित हुलसाए यानी कि खुश होवे, मेघ यानी कि बदरी, माझे यानी बीचे। शब्दार्थ तो क्लियर हो गया, लेकिन भाई ये कौन सी कविता से लिया गया है? तो यह जो कविता है यह चांद मुस्काए से लिया गया है, ठीक है। तो चांद मुस्काए भाई, चांद मुस्काए जो है, चांद मुस्काए, ठीक है। चांद मुस्काए में कौन लिखे हैं पहले बताइए, पद कितना है? तो पद जो है 4 है और इनके जो है द्वारिका नाथ सिन्हा, द्वारका नाथ सिन्हा ये चांद मुस्काए लिखे हैं। अब हम आपको बताते हैं जो हम लोग बोलते हैं कि चार चांद लग गया है, ठीक है। हम लोग क्या बोलते हैं, अरे इतना अच्छा दिख रहा है, एकदम चार चांद लग गया है। तो चार चांद से हम लोग क्या रखेंगे, यानी कि चांद मुस्काए में पद कितना है, 4 है, ठीक है। और द्वारिका, जब ऐसा नहीं बोलता है कि अरे तुम ईद का चांद बन गया है क्या, कि नहीं दिख रहा है, यानी कि वो दोबारा नहीं दिखता है, दोबारा से हो गया द्वारिका, ठीक है। यानी कि चांद मुस्काए किसने लिखा, दोबारा से हो गया द्वारिका। तो आपको ये याद रखेगा, ठीक है, कि चांद मुस्काए यानी कि चांद दोबारा नहीं दिखता है, समझिए ऐसे, है ना। कोई भी बुरा नहीं मानेंगे बिकॉज ये कोई भी धार्मिक रिलेटेड नहीं है, मेरा कोई भी इशू नहीं है, ठीक है ना। बस हम लोग एक कहावत है कि ईद का चांद बन गया है क्या, कि मतलब एक साल के बाद ही दिखता है वैसे, है ना। तो यही बात है। तो यहाँ दोबारा से क्या हो गया, द्वारकानाथ सिन्हा, यानी कि चांद मुस्काई किसने लिखी, ये द्वारकानाथ सिन्हा। नेक्स्ट, नेक्स्ट और चलते हैं। ये देखिए जो डगरी है, डहर है, डगरी का माने क्या होता है, डगर यानी कि डहर। ये बताइए कि ये कौन से कविता से लिया गया है, तो ये पनिहारिन से लिया गया है, ठीक है, ये पनिहारिन से है। और ये जो शब्द है, शब्दार्थ है, पनिहारिन कविता से है, ठीक है, पनिहारिन, ठीक है ना, पनिहारिन। और इसमें पद कितना है, 5। हम फिर से बोल रहे हैं, अगर आपको फुल केवल लेखक और लेखिका का पद और ट्रिक से याद करना है तो वीडियो जरूर देखेंगे, और ट्रिक के साथ शब्दार्थ भी देखना है तो ये वीडियो देखेंगे, ठीक ना। अगर पूरा देखना हो तो वो वीडियो देखेंगे, है ना। जरूर सर्च करेंगे प्लेलिस्ट में जाकर, आप देखिएगा ना, जो थंबनेल होता है उसमें लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो पद कितना होता है, 5 होता है। और पनिहारिन को कौन लिखा है, मधु मंसूरी हसमुख, मधु मसूरी मंसूरी हसमुख, हसमुख, ये तो हो गया। अब देखिए पद अब कैसे याद करेंगे, पद और लेखक तो दोनों है। तो पनिहारिन का पद कितना है, 5 है। प से पनिहारिन और प से 5, प से पनिहारिन और प से 5। और देखिए पानी जो है ना, मधु यानी कि लड़की लोग ही भरती है। मधु कैसा नाम है, लड़की लोग का नाम है, ठीक है। तो मधु लोग, मधु लोग ही, जैसे कि लड़की लोग ही पानी भरती है, यानी कि मधु पानी भरती है। तब याद नहीं हो गया कि पनिहारिन कौन लिखा है, मधु मंसूरी है। हंस हंस के मधु पानी भरती है, यानी कि मधु मंसूरी हंसमुख, पानी कैसे भरा रहा है? हंस हंस के, ठीक है ना। तो और ये जो पनिहारिन है यानी कि महिला लोग ही पानी भरती है, तो ये क्या है, महिला को क्या और बोल सकते हैं नागपुरी में? जनाना, ठीक है, यानी कि जनानी बोल सकते हैं। तो यह कौन से राग में लिखा गया है? तो यह जनानी राग में भी लिखा गया है, ठीक है। अब चलिए ये हम शब्दार्थ की ओर चलते हैं। सविता कर माने सूरज होला, नित्य यानी रोज, मैं नित्य क्रिया करता हूँ मतलब रोज की क्रिया करता हूँ सुबह सुबह उठकर, ठीक है। दीवा निशी यानी कि रात दिन, दीवा मतलब क्या होला, एक एक करके भी पूछ देता है। निशी मतलब रात होता है, दीवा मतलब दीवा निशी यानी कि रात दिन। नैना, नैना कर माने का होला? आँख। मलय यानी कि हवा होता है। अखबारी यानी कि अखबार यानी पोटरायक, ठीक है। बितलायक यानी परेशान करेक, ठीक है, बितलायक यानी परेशान करेक। कुसुम, कुसुम कर माने का होला, यानी कि कुसुम कर मतलब फूल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। विकट समस्या, विकट समस्या। अब हम लोग विकट समस्या के शब्दों को पढ़ते हैं कि, और सबसे पहले ये बताइए कि विकट समस्या के लेखक कौन है, लेखक, और इसका पद कौन है, पद कितना है। तो विकट का समस्या का जो पद है कितना है, विकट समस्या का पद कितना है। इसमें पद आप नहीं भी याद कीजिएगा तो वैसे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना, बिकॉज इसमें कोई मेंशन नहीं है पद। लेकिन हाँ, आप जितने भी इसमें टेक है ना और जितने भी ऊपर वाला है, जैसे कि चार लाइन लिख कर उसको आप पद गिन सकते हैं, ठीक ना, ठीक है। तो वैसे पद आप गिन सकते हैं, ठीक है। देखिए शब्दार्थ यानी कि जनार्दन का माने का होला, हाँ, तो विकट समस्या तो लिखे हैं कौन? काली कुमार सुमन। कौन लिखे हैं इसमें? काली कुमार सुमन, ये है लेखक के नाम। याद कैसे करेंगे काली कुमार सुमन? तो विकट, जब विकट समस्या आता है तो सगरों तरफ अंधेरा ही दिखता है, काला काला दिखता है, ठीक है। तो इससे हम लोग याद रखेंगे काली कुमार सुमन। जनार्दन का मतलब क्या होता है? भगवान। विकट का मतलब क्या होता है? कठिन, मुश्किल। केवारी का मतलब दरवाजा, और दरवाजा और खिड़की को नागपुरी में क्या बोला जाए है ये आप लोग बताइएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। ढक ढकौना मतलब दूरा के ठकठकायक, दूरा को कोई ठकठकाता है तो उसको ढक ढकौना बोलते हैं, ठीक है ना। नाचीज बेकाम कर आदमी, ठीक है, आदमी। मुदा किंतु परंतु लेकिन, ये सब क्या होता है? मुदा किंतु परंतु लेकिन होता है, ठीक है।
कोयल। अब बताइए कोयल, कोयल एकर पद कितना है और लेखक का नाम क्या है, इसको ट्रिक से याद करें, ठीक है। तो कोयल जो है मुकुंद नायक द्वारा लिखा गया है, मुकुंद नायक। और मुकुंद नायक जो कवि हैं, बहुत इनको बहुत सारा पुरस्कार भी मिल चुका है और इस इनके बारे में हम पूरा पढ़ा चुके हैं, ठीक है। लेखक के बारे में भी पूछने का बहुत चांसेस होता है। और ये जो राग है अंगनई राग में लिखा गया है, ठीक है। अभी हम सबको याद रखने वाले हैं। और पद जो है चार है, ठीक है, चार है। कोयल, ठीक है, यानी कि कोयल जो है चार गो कोयल था और वह अंगना में कूद गया। कोयल जो था, कोयल जो था, चार गो कोयल था, वो अंगना में कूद गया। तो कूदने से हो गया मुकुंद नायक, ठीक है। अंगना से हो गया अंगनई राग में लिखा गया है, ठीक है। और पद हो गया चार, यानी कि चार कोयल अंगना में कूद गया। ये इसको नोट लिखिए, हम नहीं लिखने वाले हैं, ठीक है, आप लोग लिखिए। क्या लिखिएगा कि चार कोयल, चार कोयल अगना, अगना में कूद गया, कूदा। तो कूद गया, फिर कूदा, कूदा से हो गया मुकुंद नायक, कोयल से हो गया कोयल कविता, चार से हो गया चार पद और अंगना से हो गया अंगनई राग। समझ में आया? तो चलिए हम लोग अभी इसका शब्दार्थ याद कर लेते हैं। ये कोयल एक किस्म का पंछी है, ठीक है, एक किस्म का क्या है, ये पंछी है। मोहेला यानी कि केकरो मन को, मन के बस में करना, केकरो मन को क्या करना, मन, कोई भी किसी का मन है उसको बस में करना। शरद यानी कि जाड़ होता है। नजिका यानी कि भीरी आवे, क्या है, भीरी आवे। टेरेला मतलब सुर छेड़ता है, टेरना यानी कि सुर, नित यानी कि रोज होता है, मधुर मतलब मीठा। समझ में आया? मति करुसान, मति करुसान कर पद कै गो आहे और एकर लेखक कौन है, ठीक है, इसका भी हम लोग याद करने वाले हैं। तो मति करुसान, शान से इसका पद जो है कितना है, सिक्स है, ठीक है। और इसके लेखक कौन है, देवेंद्र नाथ, देवेंद्र नाथ। देखिए जो रावण जी की पत्नी थी ना, वो बोलती हे नाथ आप अपने आप पर गुमान मत कीजिए, शान मत कीजिए, ठीक है। भगवान राम ये सब के बारे में बहुत अच्छा बोलती थी कि उन लोग सन्यासी हैं, मतलब कि आप उनके चरणों में चले जाइए, आप गलती किए हैं, तो ऐसा बोल बोलती थी। तो हे नाथ, ठीक है, देवेंद्र नाथ, हे नाथ से देवेंद्र नाथ समझना है और शान से सिक्स, मति करुसान कौन बोलती थी? रावण जी की पत्नी। मति करुसान सिक्स, क्या? मति करुसान सिक्स, सिक्स से शान सिक्स, शान सिक्स, शान सिक्स, मति करुसान सिक्स, यानी कि मति करुसान सिक्स में कितना पद हो गया? छः। अब हे नाथ यानी कि देवेंद्र नाथ, समझ में आया? नेक्स्ट, अभी इसका हम लोग शब्दार्थ देख लेते हैं। शान का मतलब होता है गुमान, अभिमान, इसका मतलब होता है गर्व, घमंड, सेखी। क्षितिछान का मतलब होता है बिखर जाना, ठीक है। रुचि के यानी कि पसंद करिक। पतियात मतलब विश्वास करना, ठीक है। जवानी जब जगता है, जवानी जब जागेला, एकर लेखक कौन है के? तो मेघनाथ ओहदार, ठीक है। और इसका पद कितना है? सिक्स। <coughs> देखिए, जब आदमी जब जवान रहता है या फिर महेंद्र सिंह धोनी जब जवान थे तो पूरा एकदम छक्के छक्का मारते थे, ठीक ना, पूरा छक्का, अब इतना मारते थे कि वो मेघ गरजा देते थे, मतलब बारिश होने लगता था कभी कभी मैच खेलते खेलते। तो हम लोग इससे याद रखेंगे कि जब जवानी जगता है तो महेंद्र सिंह धोनी जैसा, वो विराट कोहली जैसा कभी कभी मारते हैं। विराट कोहली भी अभी इनके जैसा क्या करते हैं, अभी एकदम मस्त छक्का छक्का मारते हैं। जब जवानी था तो बहुत ही छक्का मारते थे। अभी विराट कोहली जवान है तो वो अभी छक्का लगा रहे हैं, समझ। जवानी जब जागेला तो छक्का ही छक्का मारता है, समझ में आ गया ना। और मेघ गरजता है यानी कि मेघ बरसता है या गरजता है, तो ये लेखक कौन है? मेघनाथ। ये ट्रिक कैसा लग रहा है जरूर से जरूर बताएंगे। कालो शब्दार्थ है, कालो का माने काल भी होता है, दासों का मतलब दास भी, दास, दासों का मतलब दास, दास आदमी के बंधक बनाए के काम करवाए जाला, मतलब कि जो बंधक होता है जो आदमी काम कराने के लिए कहते हैं। अलघटे यानी कि आसानी से, कोई भी कार्य अलघटे हो गया मतलब कि आसानी से हो गया, ठीक है। सोना ना रूपा भेल, सोना ना रूपा भेल एकर पद कै गो है? तीन गो है। और पार्थनंद तिवारी, ठीक है, पार्थनंद तिवारी, ठीक ना। पार्थनंद तिवारी तो लिख दिए हैं कि भाई सोना न रूपा भेल। तो हम ये बताते हैं कि जो हम लोग का पार्थ, पार्थ कौन बोलते थे? आप लोग सभी जो जानते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जब भी अर्जुन को उस दिन पाठ पढ़ाए थे युद्ध भूमि में, गीता का जब प्रवचन सुनाए थे तो हे पार्थ हे पार्थ बोलते थे। तो वो पार्थ याद रखिएगा, और जो भी बात बोले थे वह सोना था, एकदम सोना बात था, ठीक है ना। तो उससे हम लोग याद करेंगे पार्थ यानी कि सोना, सोना ना रूपा भेल, ठीक है। अब पद कितना है? सोना ना रूपा भेल यानी कि भेल। देखिए सोना कैसे था? सोना 3 रुपये। और जो वो गीता सुना जा रहा था, कितने आदमी सुन रहे थे? एक विदुर थे, मतलब देख कौन रहा था, एक वो कितने आदमियों के बीच, तो एक विदुर थे और कृष्ण जी और अर्जुन जी, यानी कि 3, ठीक है। जब वो बोला जा रहा था तो आप याद रखिएगा कि पद 3 गो है। नेक्स्ट जो है, तब देखिए नेक्स्ट चैप्टर जो होता है, है वो तोर बिना है, ठीक है। तो इसका पद जो है 4 है और ये मधुसूदन दुबे लिखा है, ठीक है, मधुसूदन, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ तोर फोर, तोर फोर, फोर से तो ये समझ में आएगा कि तोर फोर, तो तोर बिना कर पद क्या गो होके 4 गो है, ठीक है। और इसके लेखक, इसके लेखक जो है कितना है, इसका लेखक जो है मधुसूदन है, ठीक है। चलिए इसका जो शब्दार्थ होगा क्या होगा, सोनन रूपा यानी कि मनी यानी कि कीमती चीज़ का नाम है, धिक धिक यानी कि धिक्कार है, ठीक है। डेरा यानी कि अस्थायी रूप से रहने वाला स्थान यानी कि ठाव, ठीक है। मीन यानी मछली, मलिन यानी बदरंग उदास। नेक्स्ट धरती है रतन, ठीक है, धरती है रतन जो है यह बताइए कि यह इस किसके द्वारा लिखा गया है और पद कितना है, आप ज़रूर बताइए, ठीक है। तो इसमें जो है पद जो है 4 गो है, धरती है रतन में 4 है, और धरती है रतन राम उचित सिंह, ठीक है, राम उचित सिंह मतलब हमारा धरती रतन है, ये बात राम बोल, राम भगवान बोले कि उचित है, हमारा धरती रतन है, ये भगवान राम बोले कि उचित है, ठीक है। तो ये आपको याद हो गया होगा और ये ज़रूर से ज़रूर ये सब याद कर लेंगे, because ये सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है CGL के लिए। और हाँ, आप लोग के लिए सेट बुक जो ad Jharkhand classes का निकलने वाला है न्यू ईयर में निकल जाएगा, नागपुरी लोक साहित्य के साथ नागपुरी सेट दोनों साथ में रहेंगे, बस वो बुक खरीद लीजिएगा, ठीक ना। और उसमें कुछ कुछ ऐड रहेंगे, वो नागपुरी CGL के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होंगे, लेकिन झारखंड के CGL और झारखंड के सभी एग्ज़ामों के लिए वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होंगे, है ना। अब देखिए इसके शब्दार्थ जो हैं, लेकिन आप लोग चैनल को नहीं सब्सक्राइब कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जितना जल्दी कीजिएगा चैनल, उतना ही जल्दी आप लोग का बुक आएगा, ठीक है। दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और ज़रूर देखें, ठीक है। फुल फुलवाइर जब फूल फुलवारी यानी कि फूल कर बगीचा, पलायन यानी कि अपन राय छोड़ के कमाए के लिए दूसर राय जाए, भुजबल यानी कि अपन ताकत पर। अब चलिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, बहुत सारे जीव जंतु वर्ड होते हैं ना, वो हम लोग याद करेंगे, बिकॉज सभी एग्जामों में जब जीव जंतु का नाम याद हो, अथी नहीं देता है ना, तो वो सब बहुत ही ज़रूरी होता है कि जब कोई भी जीव जंतु का नाम देता है तो हम लोग नहीं बता पाते हैं, ठीक है। तो उसको जानने के लिए ये वीडियो ज़रूर देखें, है ना, बिकॉज कोई भी ख़राब नहीं होता है, बस ये कठिन वर्ड ही है नागपुरी के, ठीक है। तो चलिए अभी हम जीव जंतु के नागपुरी में जीव जंतु के नाम को हिंदी से नागपुरी करेंगे कि नागपुरी में क्या बोला जाता है। देखो बिल्ली को क्या बोला जाता है नागपुरी में, बिलाई या फिर बिलाई, ठीक है। ऊँट को क्या बोला जाता है, ऊँटी। उड़ने वाली पक्षी को उड़ेक वाला चराई, ठीक है। एक प्रकार की छोटी चिड़िया यानी एक किस्म का छोट चराई। केकड़ा किसको बोला जाता है, केकड़ा को नागपुरी में क्या बोला जाता है, हम आपसे बहुत सारे सेट में बोले हैं कि खाखरा का के कहल जाएला, तो ये केकड़ा को खाखरा कहा जाता है, यानी कि खाखरा के के कहल जाएला, केकड़ा को। भैंस को क्या कहा जाता है, काड़ा, ठीक है। कतला मछली, कतला मछली कर, करैत सांप को करैत सांप कहा जाता है। यही सब शुद्धिकरण, शुद्ध जब शुद्धिकरण होगा ना वर्ड का, नागपुरी वर्ड का शुद्धिकरण, तो यही सब क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। कौवा हिंदी में क्या होता है, कौवा, ठीक है, कौवा, ठीक है। क्रिकेटा एक पक्षी है, ये भी क्रिकेटा सेम है। कोयल, कोयल, ठीक है। कछुआ, कछुआ होता है, ये भी सही है। कबूतर, कबूतर को नागपुरी में क्या बोला जाता है, देखिए ये सब VVI है। पेरवा, क्या बोला जाता है, पेरवा। खांसी को खांसी बोला जाता है। खरगोश, ये भी बहुत ज़्यादा VVI है। खरगोश को लांबा बोला जाता है, क्या बोला जाता है, लांबा। गाय जो है, गाय को क्या बोला जाता है, गरुड़ पक्षी। गाय को गाय, गरुड़ को गरुड़ चढ़ाई, गरुड़ पक्षी। गधा नागपुरी में गधा। गिद्ध, इसमें गिद्ध। गौरैया पक्षी तो गेरवा। देखिए ये भी बहुत ही ज़्यादा VVI है, जिसमें भी हम हैज मार्क, स्टार मार्क दे रहे हैं, उसको आप नोट्स कर लेंगे। घोंघा, घोंघा घुघली। घड़ियाल, घड़ियाल घोड़ा होता है एक पक्षी। देखिए घाटो पक्षी, घाटो चराई, पक्षी को चराई बोला जाता है, बस यही याद रखिएगा, है ना। मूसा को चुटरी, नागपुरी में चुटरी बोला जाता है। मूसा को यानी कि मूस को चुटरी बोला, चूहा को चुटरी बोला जाता है, ठीक है। चिड़िया यानी चराई, चिकना चिकना। अब वैसे कुछ भी नहीं है। चोंच को नागपुरी में ठोर बोला जाता है। छोटा मधुमक्खी को छोटका मौत बोला जाता है। छछुंदर को नागपुरी में छुछुंदर बोला जाता है। छोटा चूहा को छोटा मूसा। जंगली सुगा को बनिया, यानी कि जंगली कुछ भी होता है ना वो बनिया होता है, बनिया कहलाता है, ठीक है। सुगा यानी कि तोता। झिंगुर, झिंगुर को क्या बोलते हैं?
चलिए और देखिए, बतख को क्या बोला जाता है नागपुरी में? बतख को गेड़े बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गेड़े। बाज पक्षी को बाज चराई, बंदर को बंदरा, बड़ा चूहा बड़ा मूसा, ठीक है, ये सब बिरनी, ये सब तो सेम ही बोला जाता है। बड़ा भौरा बड़का भौरा, भगजुगनी भगजोगनी बोला जाता है नागपुरी में। मैना, लेकिन इसमें मैना होता है, मैना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मुर्गी को नागपुरी में क्या बोला जाता है? मुर्गी। राक्षस को राकस, नागपुरी में राक्षस को क्या बोला जाता है? राकस। लोमड़ी को नोमड़ी, वन भालू को वन भालू बोला जाता है। तो आपका वीडियो जो है यही समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है। और हाँ, नागपुरी लोक साहित्य, नागपुरी लोक साहित्य जो भुवनेश्वर अनुज के द्वारा लिखा गया है, अगर उसका आपका, ठीक है, pdf या फिर one liner दोनों खरीदना हो तो ज़रूर 88638842 पर व्हाट्सअप करेंगे, आपको pdf available हो जाएगा, ठीक है। Because अब वो पूरा बुक पढ़ने का झंझट ख़त्म हो गया, पूरा बुक पढ़ने का ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है ना, पूरा बुक पढ़ने का ज़रूरत ही नहीं है। सो आप इस पे मैसेज कीजिए, आपको pdf प्राप्त हो जाएंगे ताकि आप अच्छे से स्कोर कर सकें नागपुरी भाषा में। धन्यवाद वॉचिंग फॉर this video.